नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार न्यूज़ में। दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी की कुछ भर्तियों के संबंध में आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं और जो भी आपको मैं जानकारी दूंगा वो बिल्कुल ऑफिशियल है और बिल्कुल आयोग से पता करने के बाद ही ये खबर आपको दी जा रही है। ठीक है, चाहे वो परिणाम के संबंध में हो, परीक्षा के संबंध में हो, ज्वाइनिंग के संबंध में हो और वीडियो भर्ती 18 को लेकर न्यूज़ हो। ठीक है दोस्तों, तो इन सभी खबरों के बारे में आपको जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको ऐसी काम की न्यूज़ मिलती रहे और आपकी भर्तियों के बारे में जो भी अपडेट होगा वो आपको टाइम से मिलता रहे। ठीक है, तो भैया सीधा मुद्दे पे आता हूं। देखिए, सबसे पहली जो खबर है बात करने वाला हूं मैं, ये खबर है परिणाम को लेकर। ठीक है, देखिए सबसे पहला जो परिणाम है वो आपका, आपको बताने वाला हूं मैं आबकारी सिपाही का। ठीक है दोस्तों, आबकारी सिपाही के बच्चे बार-बार कमेंट करके पूछते हैं कि सर इसका परिणाम कब तक जारी होगा। देखिए, आबकारी सिपाही के परिणाम को लेकर मैंने आज जो जानकारी निकाली आयोग से, तो उन्होंने मुझे ये बताया कि अभी इसके परिणाम में कम से कम 15 से 20 दिन का समय और लगेगा। ठीक है भैया, तो भैया जो भी छात्र आबकारी वाले हैं वो छात्र एकदम ध्यान से सुन लें कि 15 से 20 दिन का समय अभी आपके परिणाम में और लगने वाला है। ठीक है, जो भी जानकारी है एकदम ऑफिशियल है और बिल्कुल यूपी ट्रिपल एस सी से पता करने के बाद ही आपको दे रहा हूं। ठीक है, ये तो हो गई आबकारी सिपाही के परिणाम की बात। अब बात करने वाला हूं मैं जूनियर असिस्टेंट 2016 के फाइनल रिजल्ट को लेकर। देखिए भैया, इसका जो फाइनल रिजल्ट है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, जो भी आपको जानकारी दे रहा हूं 100% ऑफिशियल है और बिल्कुल कंफर्म है कि जे ए 2016 का जो फाइनल रिजल्ट है वो बिल्कुल बनकर तैयार है और आने वाले 7 या 8 दिनों के अंदर किसी भी दिन मीटिंग करके ये परिणाम जारी कर दिया जाएगा। ये परिणाम बिल्कुल तैयार है। ठीक है दोस्तों, आगे बात करता हूं। देखिए, अगला जो परिणाम है ना भैया, वो है लोअर 2019 मुख्य परीक्षा का परिणाम। लोअर वाले बच्चे बार-बार कमेंट करके पूछते हैं कि सर ये परिणाम कब तक आएगा, आखिर कब तक आएगा। देखिए, लोअर 2019 की जो मुख्य परीक्षा का परिणाम है वो भैया आपका जो है जारी होगा अप्रैल में। ठीक है, ये न्यूज़ मैंने आपको पहले दी थी और यही न्यूज़ मैं आपको आज भी दे रहा हूं। लोअर 2019 के परिणाम को लेकर उन्होंने साफ-साफ बता दिया मुझे कि ये परिणाम आपका अप्रैल में जारी होगा, अप्रैल से पहले ये परिणाम किसी भी हालत में जारी नहीं होने वाला है। ठीक है दोस्तों, अच्छा, ये तो बात हो गई परिणाम को लेकर। अब बात करने वाला हूं मैं परीक्षा को लेकर। देखिए, परीक्षा की अगर मैं बात करूं तो एक तो परीक्षा आपकी है बोरिंग टेक्नीशियन की, ठीक है, बोरिंग टेक्नीशियन। तो भैया इस परीक्षा की अगर मैं बात करूं तो बोरिंग की जो परीक्षा है ना आपकी, वो आपकी पहुंचेगी जून तक, ठीक है। मई भी नहीं होगी परीक्षा ये, ना ही अप्रैल में ना ही मार्च में, ये परीक्षा आपकी जून में कराई जा सकती है। जून से पहले इस परीक्षा के होने की कोई भी जानकारी नहीं है। और एक मेरे पास जानकारी है लेखपाल की भर्ती परीक्षा की। जो लेखपाल की परीक्षा है वो कब तक हो सकती है? तो भैया लेखपाल की परीक्षा को लेकर उन्होंने साफ-साफ बता दिया है कि इसकी परीक्षा आपकी जो है अप्रैल लास्ट या मई की शुरुआत में कराई जाएगी, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं। देखिए, अब जो जानकारी मैं आपको देने वाला हूं वो है जोइनिंग के संबंध में। देखिए, जोइनिंग की जानकारी मुझे दो भर्तियों की मिली है। एक तो है आपका लोअर टू, ठीक है, यानी कि लोअर 2016, और एक आपका है होम्योपैथिक फार्मासिस्ट, ठीक है। सबसे पहली मैं अगर लोअर टू की बात करूं तो भैया लोअर टू के जितने भी छात्र हैं जो अपनी अपनी जोइनिंग का इंतजार कर रहे हैं और बार-बार कमेंट करके पूछते हैं कि सर ये परिणाम कब तक जारी, सॉरी इसका जो जोइनिंग है वो कब तक आएगी, मतलब इसकी जो विभाग तक फाइल कब तक भेजी जाएंगी और इसकी जोइनिंग की प्रक्रिया कब शुरू होगी। तो भैया लोअर 2016 वाले छात्रों को बताना चाहता हूं, अभी आपको इसकी जोइनिंग के लिए कम से कम दो महीने का वेट और करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब आप इसकी जोइनिंग मानकर चलिए अप्रैल, अप्रैल से पहले इसकी जोइनिंग के बारे में कोई भी सूचना मुझे नहीं मिली है और अप्रैल में इसकी जोइनिंग की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। अप्रैल से पहले आप बिल्कुल भी उम्मीद ना लगाएं कि लोअर टू की जोइनिंग हो जाएगी। अब बात करता हूं मैं होम्योपैथिक फार्मासिस्ट की। भैया होम्योपैथिक फार्मासिस्ट को लेकर मैंने आपको पहले बता दिया है, ये भर्ती अभी कोर्ट में है ईडब्ल्यूएस के मैटर को लेकर। अभी इसकी जोइनिंग आप भूल जाइए, ठीक है। और इसके बारे में जो भी update मुझे मिलेगा वो आपको बता दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब आता हूं मैं vdo भर्ती 2018 को लेकर। देखिए, vdo भर्ती 18 को लेकर कुछ छात्रों ने ये कमेंट किया कि इस भर्ती पर कोई कोर्ट केस नहीं है, ये भर्ती एकदम क्लियर है, अब इसकी सीधी परीक्षा अप्रैल में कराई जाएगी। देखिए भैया, आपको जानकारी कहाँ से मिलती है ये मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपको बता दूं इस भर्ती पर 100% केस शुरू हो चुका है, ठीक है। जो भी जानकारी मैं एकदम दे रहा हूं आपको एकदम मेरे पास कंफर्म है और आपको मैंने इस बात का प्रूफ कल दिखा भी दिया था, ठीक है। ठीक है, जो भी छात्र ये बात बोल रहे हैं कि इस भर्ती पर अब कोई कोई कोर्ट केस नहीं है, तो भैया इसका मतलब यह है कि आपको कोई जानकारी नहीं है और जो भी आपको जानकारी दे रहा है वो गलत दे रहा है। इस भर्ती पर केस लग चुका है, 100% केस लग चुका है और 15 फरवरी को उसकी पहली सुनवाई है।
ठीक है दोस्तों, देखिए मैं ये तो नहीं कहता कि इस भर्ती में कोर्ट केस में क्या होगा, वो तो कोर्ट की प्रक्रिया बाद में पता चलेगी। ना तो मैं एग्जाम कराने के पक्ष में हूँ, ना ही एग्जाम ना कराने के पक्ष में हूँ। जो जानकारी मुझे इस भर्ती को लेकर मिलती है वही आपको दी जाती है। अगर मैं ये बात कहता हूँ कि भाई इसका एग्जाम होगा तो देखिए ये कहना भी सही नहीं होगा, क्योंकि जो छात्र इसमें ईमानदार हैं, मेहनती हैं, उनके साथ नाइंसाफ़ी हो जाएगी। ठीक है, और अगर मैं ये कहता हूँ कि एग्ज़ाम इसका नहीं होगा, ठीक है, तो देखिए ऐसा है, दोनों ही बातें हैं। ना तो मैं इस बात के पक्ष में कि एग्ज़ाम हो, ना इस बात के पक्ष में एग्ज़ाम ना हो। बाकी देखिए कोर्ट की प्रक्रिया है, जो कोर्ट फैसला देगा, डबल बेंच में ये केस पड़ चुका है, डबल बेंच में जो भी फैसला कोर्ट का आएगा वो मान्य होगा। और देखिए जो छात्र अपनी मेहनत के बल पर सेलेक्टेड हुए हैं तो वो तो भैया आखिरी सांस तक लड़ेंगे और उनको पूरा हक संविधान भी देता है लड़ने का, और उनको लड़ना भी चाहिए। ठीक है, और बाकी जो भी जानकारी मुझे इन भर्तियों के बारे में मिलेगी या इस भर्ती के बारे में मिलेगी वो आपको समय से दे दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को शेयर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।